Hello, welcome to study circle. अगर आप BPSC टीचिंग रिक्रूटमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप एससीईआरटी के इंपॉर्टेंस को जानते हैं। तो इसी सीरीज में आज हम लोग क्लास सेवेंथ स्टैंडर्ड हिस्ट्री का चैप्टर फोर मुगल साम्राज्य को पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर का जो है पार्ट वन ऑलरेडी पब्लिश हो चुका है। आज हम लोग इसके बाकी बचे हुए हिस्से को पार्ट टू में पढ़ेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम लोग जो है पिछले पार्ट में जो है ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि किस तरह से जो है भारत में मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी, फिर शेरशाह का शासन किस तरह से चला और उसके बाद फिर से जो है मुगल साम्राज्य अकबर का शासन किस तरह से चला और मनसबदार और जागीरदार व्यवस्था के बारे में भी पढ़ा। और आगे हम लोग इस पार्ट टू में पढ़ेंगे अकबरनामा और आईने अकबरी के बारे में। तो क्या है कि अकबर ने जो है अपने मित्र और सलाहकार जो है अबुल फजल को क्या है कि अपने शासन काल का इतिहास लिखने का आदेश दिया था। अबुल फजल ने जो है तीन भागों में यह रचना लिखी और जिसका नाम उन्होंने अकबरनामा दिया। प्रथम भाग में जो है इस किताब का जो प्रथम भाग है तो उसमें अकबर के पूर्वजों का जो है बयान है उस, उसके बारे में मेंशन किया गया फर्स्ट में। दूसरे में अकबर के शासनकाल का इतिहास है जिसका नाम आईने अकबरी है और इसमें प्रशासन, सेना, राजस्व, साम्राज्य, भूगोल, समकालीन भारतीय संस्कृति और परंपराओं का वर्णन है। आगे हम लोग पढ़ेंगे कि मनसबदारों का प्रशासन में क्या स्थान है। इसको बताने के लिए जात और सवार नामक दो संख्या सूचक शब्द अपनाए गए थे। तो हम लोग ऑलरेडी पार्ट वन में क्या है मनसबदार और जागीरदार के बारे में पढ़ चुके हैं, तो उसी के बारे में यहाँ पे कंटिन्यू किया है कि मनसबदारों का प्रशासन में कितना क्या स्थान है, है ना, उसका जो रैंक है उसको बताने के लिए जात और सवार नामक दो संख्या सूचक शब्द अपनाए गए हैं। और इसमें जात की संख्या जितनी अधिक होती थी वो इतना ही बड़ा रैंक, उतना ही बड़ा रैंक का अधिकारी माना जाता था। मतलब जात का संख्या से ही रैंक माना जाता था और उसी के आधार पर उन्हें जो है वेतन भी दिया जाता था। इसी तरह सवार की भी संख्या जो है वो निश्चित होती थी, जिसके अंतर्गत क्या होता था कि किसी मनसबदार को कितना पैदल सैनिक, कितना घोड़े और सवार तथा कितना हाथी रखना है ये तय किया जाता था। और मनसबदारों को वेतन के रूप में भूमि दिया जाता था, जिससे क्या है वे राजस्व एकत्रित करते थे और मनसबदारों को दी गई भूमि जो है वो जागीर कहलाती थी। इसमें जमीन से प्राप्त आमदनी का आकलन ठीक से किया जाता ताकि मनसबदारों के लिए निर्धारित वेतन उससे प्राप्त हो जाए। इस तरह मनसबदार जो है वो जागीरदार भी बन जाते थे और इसका पद जो है वो वंशानुगत नहीं होता था। मनसबदारों की नियुक्ति जो है वो राजा के द्वारा की जाती थी और इसमें प्रांत जो है वो प्रमुख सूबेदार और बड़े मनसबदारों की जो है वो सिफारिश भी चलते रहती थी। ज्यादातर मनसबदार अपने जीवन काल में ये प्रयास करते रहते थे कि किसी तरह भी अपने लड़कों को भी जो है वो मनसबदार बना दे और इसके लिए प्रभावशाली लोगों को कीमती उपहार भी जो है उनके द्वारा दिए जाते थे।
राज्य की आमदनी खेती बाड़ी और किसान के बारे में यहाँ बताया गया है कि जो राज्य की आमदनी जो है वो मुख्य रूप से खेती की उपज पर जो कर लिया जाता था, यानी कि टैक्सेस पे डिपेंड होता था, उसी से होती थी। और खेती का काम छोटे किसानों द्वारा किया जाता था। किसानों से जो है कर गाँव में रहने वाले ग्राम प्रमुख या स्थानीय सरदारों द्वारा लिया जाता था और किसानों से उपज के ऊपर कर कितना कर लिया जाए, इससे अकबर के राजस्व मंत्री जो थे राजा टोडरमल ने तय कर दिया था। उसने खेती लायक भूमि का सर्वेक्षण किया और उसी के आधार पर नकद रूप में कर तय किया। ये मोटा मोटी उपज का जो है तीन से छह भाग तक होता था और जमीन को जो है वो चार भागों में बांटा गया। सबसे अच्छा जो है पोलज, जिस पर हर साल खेती होती थी, और परती जिसमें क्या एक साल के अंतर पर खेती होती थी। छाछर जिसमें कुछ अंतराल पर बुआई होती थी और बंजर लंबे समय तक बिना बुआई वाले जमीन जिस पर क्या है लगान भी इन पर अलग अलग था। तो यहाँ पे हम लोग क्या क्या समझे कि मोटी मोटी उपज का जो है यहाँ पे क्या है समझे कि जमीन को जो है चार भागों में बांटा गया था। क्या क्या, पहला नंबर जो था वो क्या था कि पोलज होता था जिसपे हर साल खेती होती थी। वहीं दूसरे नंबर पे होता था उसको क्या है परती बोला जाता था, और तीसरे नंबर पे जो होता था बंजर होता था, और चौथे नंबर पे जो होता था वो छाछर होता था। तो राज्य क्या है खेती को बढ़ावा देने के लिए किसानों को जो है ऋण सहायता भी देता था और सिंचाई के साधनों को जो है वो निर्मित भी कराता था। किसान मुख्यतः चावल, गेहूं, ज्वार, बाजरा और कुछ सब्जियां उपजाते थे और जैसे जैसे साम्राज्य का विस्तार हुआ उसका खर्च भी बढ़ता गया और उसे पूरा करने के लिए किसानों के ऊपर जो है वो लगान का बोझ बढ़ाया गया और इस कारण से किसानों के हालत जो है वो खराब हुई है और उनके पास जो है लगान देकर बहुत कुछ जो है बचता नहीं था जिसे वे अगले साल तक बचा कर रख सके। तो आम लोगों का जीवन कैसा था? तो मुगल काल में जनसाधारण के जीवन के विषय में पर्याप्त जानकारी मिलती है और इस काल में जो है यूरोपीय भारत व्यापारी भारत आते थे और उनमें से कई लोगों ने भारत की संपत्ति और समृद्धि तथा शासक वर्ग के शान शौकत के जीवन के साथ साथ जनसाधारण जैसे किसानों के जीवन से जुड़ी वस्तुओं को बनाने वाले दस्तकार और मजदूरों की गरीबी से भरे जीवन का भी चित्रण किया है। सामान्य आदमी कितना कम कपड़ा पहनते थे, इस बात का जिक्र बाबर ने भी अपनी आत्मकथा जो है तुजुके बाबरी में किया है। उसने कहा कि यहाँ किसान तथा निम्न वर्ग के लोग करीब करीब नंगे रहते हैं और इसके बाद वह उस लंगोट का वर्णन करता है जो पुरुष पहनते थे तथा महिलाओं की साड़ियों का भी वर्णन करता है। लोगों द्वारा जूतों का जो है कम प्रयोग किया जाता था। जहाँ तक मकान और उसमें मौजूद सामानों की बात करें तो घर मिट्टी का बना था जो फूस से ढका जाता था। उसमें सामान्यतः क्या एक कमरा और एक ही बरामदा होता था और मिट्टी के ही बने कुछ बर्तन होते थे। एक चारपाई और बांस की बनी चटाई रहती थी। तांबे तथा अन्य धातुओं के बर्तन जो है इनकी पहुंच से दूर था।
खाद्य पदार्थों में चावल, बाजरा और दाल जो है वो प्रमुख था और बंगाल और समुद्र के तटीय इलाकों में जो है मछली प्रमुख खाद्य पदार्थ था। उत्तरी भारत में क्या है कि गेहूँ और मोटे अनाज की रोटी तथा दाल प्रमुख भोजन था और लोगों के द्वारा भरपेट भोजन जो है वो रात में ही खाया जाता था। खाद्यान्नों की अपेक्षा तेल घी सस्ते थे, इसीलिए लोगों का जो है वो प्रमुख भोजन था और चीनी तथा नमक थोड़े महँगे होते थे। इस प्रकार यद्यपि आम आदमी के पास कपड़ों की कमी थी, लेकिन खाना अच्छा खाते थे। गाय और भैंस लोग अधिक संख्या में रखते थे, इसलिए वे दूध घी उन्हें काफी मिलता था। लोगों के जीवन का आधार खेती था और वो वर्षा के ऊपर निर्भर करता था। प्रति वर्ष जो है वो खेती होती थी तो किसानों को खाने के लिए मिलता नहीं, तो अकाल की स्थिति में पिछला साल का कुछ भी बचा नहीं रहता जो वे खा सकते थे। लगान जब नकद में देना तय हुआ तो किसानों की स्थिति जो है और खराब होने लगी और लगान देने के दबाव में मंडी में उनका अनाज जो है वो बहुत सस्ता बिक जाता था। कुल मिलाकर गाँव में रहने वाले जो है बहुसंख्यक लोगों की जीवन जो है वो बहुत गरीबी में बीतता था। अब हम लोग आगे पढ़ेंगे कि मुगलों की धार्मिक नीति और भारतीय लोगों के साथ उनका मिलन कैसा था। तो अकबर ने जो है भारत ने अपने शासन को मजबूत बनाने के लिए बहुसंख्यक भारतीय हिंदू लोगों के साथ अच्छा संबंध बनाने के लिए धार्मिक स्तर पर मेल जोल की नीति अपनाई। अकबर ने अपने राज्यों को स्थायी बनाने के लिए भारतीय लोगों की बहुसंख्यक आबादी यानी हिंदुओं का समर्थन प्राप्त करने का प्रयास किया। इसी के तहत अकबर ने एक नवीन धार्मिक नीति सुलह कुल सर्वत्र शांति को अपनाया और ये नीति सच्चाई, न्याय और शांति पर बल देता था। अबुल फजल ने जो है वो सुलह कुल के विचार और नीति को अपनाने में अकबर की मदद की और जहांगीर और शाहजहां ने भी क्या इस नीति को अपनाया। तो किस नीति को अपनाया? वो सुलह कुल की नीति को अपनाया। औरंगजेब के काल में धार्मिक स्तर पर मेल जोल बनाए रखने की नीति राजनीतिक स्थिति के कारण खंडित हुआ और अकबर ने समाज में नैतिक एवं सामाजिक मूल्यों को रखने के लिए एक नई नीति अपनाई जिसे हम दीन इलाही के नाम से जानते हैं। तो दीन इलाही का मतलब किस लिए प्रोपोगेट किया गया था कि समाज में नैतिक एवं सामाजिक मूल्यों को बरकरार रखने के लिए जो है इसका शुरुआत किया गया था। सभी धर्मों के सार को लेकर उसने इस नई नीति का जो है वो प्रतिपादन किया था। तो यहाँ पर एक चित्र है, इसमें देख सकते हैं ये जहांगीर जो है उनका चित्र है। जहांगीर और शाहजहां के समय जो है मुगल साम्राज्य की स्थिति कैसी थी, इसके बारे में पढ़ेंगे कि 1605 में अकबर के मरने के बाद उसका पुत्र जो है वो जहांगीर बादशाह बना। उसका शासनकाल सामान्यतः शांतिपूर्ण ही रहा और इस समय अधिक युद्ध भी नहीं हुआ। फिर भी उसने अपने पिता द्वारा जीते गए क्षेत्र पर नियंत्रण और प्रशासनिक व्यवस्था को बनाए रखा और बंगाल पर मुगल सत्ता को इसने और मजबूत किया। मेवाड़ के राणा के साथ जो है स्थायी शांति स्थापित की और पंजाब के कांगड़ा क्षेत्र पर अधिकार किया तथा अहमदनगर राज्य के साथ जो है उसने शांति समझौता किया।
जहांगीर के लिए सबसे दुखद यह रहा कि कंधार का जो है मुगलों के हाथ से निकल जाना और वो अपनी न्याय की जंजीर के लिए जाना जाता था और इसके तहत उसने क्या कि सोने की एक लंबी जंजीर बनवाई और जिसमें घंटियां बनी थी। और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये शाहजहां का चित्र है ना। तो जहांगीर का जो है न्याय की जंजीर के बारे में पढ़ते हैं तो ये जंजीर था, ये राजमहल की दीवार से लटका दिया गया था और वे उसने घोषणा करवाई थी कि किसी के साथ सरकार अथवा अधिकारी अन्यायपूर्ण व्यवहार करती है तो वह इस जंजीर को खींचकर अपनी फरियाद सुन सकता है। और इसका आम आदमी पर कितना असर हुआ ये तो पता नहीं, लेकिन राजधानी के जो लोग थे वो इससे जरूर लाभान्वित हुए होंगे। अब हम लोग शाहजहां के बारे में पढ़ेंगे कि 1628 में पिता जहांगीर की मृत्यु के बाद शाहजहां जो है वो गद्दी पर बैठा। आम लोगों के बीच वो ताजमहल के निर्माता के रूप में लोकप्रिय हुए हैं और बुंदेलखंड और दक्षिण भारत के विद्रोह को जो उसने दबाया। बीजापुर और गोलकुंडा जैसे दक्षिण भारतीय राज्य की अधीनता स्वीकार करने के लिए उसने बाध्य कर दिया और पश्चिमोत्तर सीमा को सुरक्षित करने के लिए मध्य एशिया के बल्ख और बदख्शां पर आक्रमण किया। कंधार को एक बार पुनः अपने अधिकार में किया, लेकिन वो क्या है, स्थायी नहीं रह सका। असम के कामरूप क्षेत्र पर उसने क्या है, अधिकार कर लिया और इस प्रकार उसके शासनकाल में मुगल साम्राज्य और मजबूत हुआ। यानी कि शाहजहां ने जो है बीजापुर और गोलकुंडा जो दक्षिण भारत का क्षेत्र है वहां पे भी कब्जा किया और जो है पूर्व में क्या था कि असम के कामरूप क्षेत्र पर भी अधिकार कर लिया। तो इसमें क्या हुआ कि मुगल राज की सीमाएं जो है, सीमाएं भी इस समय क्या है कि अब बढ़ी और राजनीतिक रूप से शाहजहां का काल मुख्यतः जो है वो शांतिपूर्ण रहा। यद्यपि मध्य एशिया का जो अभियान द्वारा प्राप्त क्षेत्र पर उसका जो है नियंत्रण नहीं रह सका। अब हम लोग पढ़ेंगे औरंगजेब के शासनकाल के बारे में। तो यहाँ एक चित्र है, इसे में औरंगजेब का जो है वो चित्र दिया गया है। तो औरंगजेब का शासनकाल कब शुरू होता है? तो 1656 ईस्वी में जब शाहजहां बुरी तरह बीमार पड़ गया तो सब लोग ये मानने लगे कि वो कुछ दिनों में ही मर जाएंगे। तो शाहजहां के चार पुत्र थे। कौन कौन थे? दारा, सूजा, औरंगजेब और मुराद। चारों में चारों जो थे, चारों ही बादशाह बनना चाहते थे और शाहजहां ने जो है दारा को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। मगर उसके जो है बाकी के तीन लड़ाकों ने जो है, लड़ा लड़ाकों नहीं, लड़कों ने जो है इस बात को नहीं माना और जो है उत्तराधिकार की लड़ाई शुरू हो गई। तो सब अपनी अपनी सेना लेकर क्या है तख्त पर अधिकार करने के लिए आगरा की ओर चल दिए और भाइयों के बीच कई युद्ध हुए। अंत में जो है जो है कि औरंगजेब जो है वो सफल रहा और अपने पिता के जीते जी जो है वो शासक बन गया। जो धर्मत का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध, ये सब जो है ये उत्तराधिकार के युद्ध में ही लड़ा गया था और फाइनली औरंगजेब जो है वो जीत गया और उसके पिता जो है बीमार थे, उनके जीते जी है, जीते जी ही औरंगजेब जो है वो बादशाह बन गया। और शाहजहां को उसने आठ वर्षों तक कैद में रखा और इसके कारण जो है उसकी काफी आलोचना भी होती है।
औरंगज़ेब ने जो है साम्राज्य को विस्तारित करने की कोशिश की और इसके तहत सोलह ईस्वी में जो है अहम राज्य असम को जो है उन्होंने अपने अधीन कर लिया। लेकिन क्या हुआ था कि ये स्थायी रहा। और दक्षिण भारत के जो दो महत्वपूर्ण राज्य थे, जो कौन थे, बीजापुर और गोलकुंडा जो है को सोलह सौ छियासी सतासी में मुगल राज में मिला लिया गया। और इसी प्रकार औरंगज़ेब के समय मुगल साम्राज्य जो है अफ़गानिस्तान से लेकर तमिलनाडु तक फैल गया। और राज्य के इस विस्तृत रूप ने जो है कई नई समस्याएँ जो है औरंगज़ेब के समक्ष खड़ी कर दी। इसमें एक था वेतन के मद में मिलने वाले जागीरों की कमी, क्योंकि प्रशासनिक बल का स्वरूप साम्राज्य फैलने के साथ काफी बढ़ गया और उनके लिए जागीर जो है वो कम पड़ने लगी। इसने पूरे राज्य को जो है अस्त व्यस्त कर दिया और इसके परिणाम जो है वो बहुत घातक रहे, जो आगे मुगल राज के पतन के कारकों में जो है बहुत इंपॉर्टेंट या महत्वपूर्ण कारक बन गया। तो मुगल साम्राज्य के पतन के कारण क्या थे कि अठारहवीं सदी में मुगल साम्राज्य जो है छिन्न भिन्न होने लगा और पतन के कुछ कारक तो सत्रहवीं शताब्दी में प्रस्तुत हो चुका था, पर वास्तविक कमजोरी अठारहवीं शताब्दी में दिखाई पड़ी। औरंगज़ेब की मृत्यु 1707 में हुई। उसके उत्तराधिकारी उस विशाल साम्राज्य को संभाल पाने में सक्षम नहीं थे। इसके साथ अन्य समस्याएँ भी थी। एक शासक के मरने के बाद उत्तराधिकारी के लिए संघर्ष सामान्यतः होता था। इसमें धन और सैन्य शक्ति नष्ट होती गई। प्रभावशाली पदाधिकारी इस स्थिति में किसी एक राजकुमार के साथ मिलकर अपना स्वार्थ साधना चाहते थे। वस्तुतः मुगलों के जो प्रवृत्ति शासक महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के हाथ की कठपुतली थे। इसने संपूर्ण प्रशासन को गुटों में विभक्त कर दिया और शासकों के कमज़ोर होने पर महत्वपूर्ण प्रांतों के गवर्नर जो है वो उसने स्वतंत्र शासक के रूप में व्यवहार करने लगे। पतन का मौलिक कारण आर्थिक कठिनाई थी। इस समय तक जो है 1707 के बाद ना तो पर्याप्त धन बचा, ना ही जागीर जो अधिकारियों को दी जा सकती थी। जमींदार असंतुष्ट थे क्योंकि मनसबदार का उन पर कठोर नियंत्रण था, तो ये समझने लगे थे कि ये लोग आमदनी का बड़ा भाग स्वयं रख लेते, अतः उनका मनसबदारों से संघर्ष हुआ और लगान की दर ऊँची होने के कारण किसान जो अधिकारी गरीब होते गए और जो है उन्हें जमींदारों के साथ विद्रोह किया। क्योंकि मुगलों का संघर्ष कई जगहों पर चल रहा था, अतः उन्हें धन की ज़रूरत थी जो प्राप्त नहीं हो पा रहा था। इससे आर्थिक संकट अत्यधिक बढ़ गई। मुगल प्रशासन भी जो है अक्षम होते जा रही थी और मनसबदारी प्रथा में अनेक परिवर्तन हो गए थे। उनकी संख्या अकबर के समय से जो है तीन गुना बढ़ गई और ये लगान वसूली का पूरा हिसाब राजा को नहीं देते थे। सैनिकों की संख्या भी उन्होंने घटा दी, उनका स्थानांतरण भी अब नहीं होने लगा। इसीलिए वे स्थानीय सरदारों के समान जो है व्यवहार करने लगे थे और मनसबदारों की बढ़ती संख्या के कारण उनको वेतन के रूप में मिलने वाली जागीर की कमी हो गई। उनमें जागीर प्राप्त करने के लिए क्या है कि होड़ शुरू हो गई और प्रत्येक अधिकारी इसी प्रयास में लगा रहता था कि उसकी जो है उसे अच्छी ज़मीन मिले।
और जागीर पर नियंत्रण भी जो है वो अस्थायी होने लगा था, क्योंकि प्रशासक एक दूसरे के विरुद्ध षड्यंत्र कर जागीर की अदला बदली करवा लेता था और इस प्रकार जागीर का यह संकट संपूर्ण मुगल प्रशासन को जो है वो छिन्न भिन्न कर दिया। मुगलों का जो है सैनिक क्षमता और शक्ति भी कमज़ोर हो गया था और अब उच्च अधिकारियों की संख्या का अनुपात जो है बहुत बढ़ गया था। सेना की निपुणता पहले जैसी नहीं रही और किसी समय मुगलों का तोपखाना विश्व में प्रसिद्ध था, लेकिन अन्य सेनाओं की तुलना में ये अब ये तकनीकी रूप से पिछड़ गया था। बंदूकों और तोपों के उन नवीनतम नमूनों में मुगलों की अब कोई रुचि नहीं रह गई थी जिनका प्रयोग संसार के अन्य देश कर रहे थे। सैनिकों को प्रशिक्षण देने के स्थान पर ये विदेशियों को अपनी तोपों को चलाने के लिए नियुक्त कर संतुष्ट हो जाते थे और इन्होंने नौसेना के विकास की ओर भी कोई ध्यान नहीं दिया। उनको यूरोपीय देशों के आक्रमण की कोई आशंका नहीं थी और यूरोप में जो है नवीन विज्ञान का विकास हो रहा था और वहाँ के विचारशील व्यक्ति नया ज्ञान प्राप्त करके नवीन अनुसंधान कर रहे थे। मुगल कालीन भारत जो है इन नवीन खोजों की ओर से जो है पूर्णतः उदासीन रहा और अभिजात वर्ग के लोग और धनी व्यापारी विलासितापूर्ण जीवन व्यतीत करने में ही रुचि लेते थे। इन विलासितापूर्ण जीवन से अठारहवीं शताब्दी में देश का चारित्रिक और सामाजिक पतन हो गया और अभिजात कुल के लोग अपनी लोग अपना समय और आलस और शराब पीने में नष्ट कर देते थे। मुगल शासकों के समक्ष जो है अपनी ही परेशानी एवं समस्या बहुत अधिक थी, तभी उन पर उत्तर पश्चिम से भी हमले किए जाने लगे और इन आक्रमणों ने जो है मुगलों की शक्ति समाप्त कर दी। पहला आक्रमण जो था सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में ईरान के शासक जो है नादिर शाह ने किया और राजधानी दिल्ली को तहस नहस कर दिया। मुगल उनके सामने झुक गया और उसने भारत से मनचाहा धन लूटा। समकालीन लेखकों ने जो है लूट का विवरण देते हुए बताया कि नादिर शाह ने जो है साठ लाख रुपए, हज़ारों सोने के सिक्के, एक करोड़ रुपए के सोने के बर्तन, पचास करोड़ के हीरे जवाहरात जिसमें शाहजहां द्वारा बनवाया गया तख्त ताउस, मयूर सिंहासन और कोहिनूर हीरा भी जो है वो शामिल था, उसको लूट लिया गया। मयूर सिंहासन बेशकीमती रत्नों से बना हुआ था और लूट का यह विवरण भारत की संपन्नता को भी दर्शाता है। नादिर शाह के बाद अफगान सरदार अहमद शाह अब्दाली ने भी जो है कई आक्रमण किया और उसने मुगलों के साथ साथ प्रमुख भारतीय शक्ति मराठों को भी जो है कमज़ोर किया। इन आक्रमणों के बाद मुगल साम्राज्य दिल्ली के आसपास तक ही सीमित रह गया और मुगल साम्राज्य किसी तरह अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक बना रहा, लेकिन इसकी शक्ति जो है वो नई क्षेत्रीय राज्यों में विभक्त हो गई थी और इसी तरह मुगल साम्राज्य का पतन हो गया। राजधानी दिल्ली एक कमज़ोर नगर रह गया, परंतु उसकी संस्कृति और जीवन के उन तरीकों का जो मुगल साम्राज्य के वैभव और विलास के अंग थे, उसका अंत नहीं हुआ। उसकी वैभवशाली परंपरा उसके अवशेष पर पैदा हुई शक्तियों के पास पहुँच गई, जो अठारहवीं शताब्दी में उदित हुई और इस सदी का इतिहास इन्हीं राज्यों या क्षेत्रीय शक्तियों का इतिहास है। इन राज्यों में मुगल वैभव की झलक जो है अब भी देखी जा सकती है और इन राज्यों के विषय में जो है हम लोग आगे के चैप्टर्स में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे जो है हम लोग जो एमसीक्यूज है उसको सॉल्व करते हैं। तो मनसब क्या था, यहाँ पे मिलान करेंगे तो मनसब जो है एक पद होता था। बैरम खान कौन थे? तो बैरम खान जो थे वो उनका जो है रिलेशन जो होगा वो अकबर से होगा, क्योंकि वो अकबर के कौन थे? रिजेंट थे। वहीं जहांगीर महाराणा प्रताप का जो है उनका संबंध चित्तौड़ से होगा। जहांगीर का जो है न्याय की जंजीर से होगा और सूबेदार जो है जो गवर्नर होता था और सूबेदार जो है वो सेम होता था। यहाँ पे मिलान करना है कि पानीपत की जो रिक्त स्थानों को भरना है कि पानीपत की प्रथम लड़ाई किसके और किसके बीच हुई थी। तो पानीपत की प्रथम लड़ाई बाबर और राणा सांगा के बीच हुई थी। यदि जात एक और मनसबदार के पद वेतन का द्योतक था तो वो सवार उसके क्या है, उसके क्या है, तो सवार उसके सैनिकों की संख्या को दिखाता था। और शेरशाह ने क्या है, बड़ी संख्या में निर्माण करवाया था किसका, सरायों का। अकबर का दरबारी इतिहासकार जो था अबुल फजल था, जिसने क्या है अकबरनामा नामक पुस्तक लिखी। और डैश ने जो है मुगल साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक था। तो जो है अकबर जो है वो मुगल साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक था। तो ये चैप्टर जो है वो यहीं पे एंड हो रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो है इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।